2021 के भारत सरकार की बजट में रेलवे बजट जिसमें 1,07,000 करोल रुपै का पूंजिगत वियाय बजट स्विक्रित हुआ है जिसमें अन्य कारियों के लिए जारी बजट को जोड दिया जाये तो 2,15,000 करोल रुपै का बजट मिला है जिसके संबन में पूर्वत्तर रेलवे के CPIRO पंकच कुमार सिंग ने कहा कि इस बार की बजट में विध्धुती करण पर जोड दिया गया है साथी ट्रेनों की सनरक्षा पर भी विसेज जोड दिया गया है उन्होंने कहा कि पूर्वत्तर रेलवे लगातार प्रगती के पतपर अग्रिसर है इस संबन में गुर्वत्तर रेलवे के मुखी विकास अधिकारी पंकच कुमार सिंग ने कहा रेलवे को एक लाग साथ हजार करोड पूजी गजट निवेस के लिए बजट में मिला है जैसा माननी है वित्तमंतरी बोल रही थी और इसके अलावा कुछ एक्स्टर बजेटरी अलोकेशन का भी प्राधान किया गया है जिसके माध्यम से इस वर्स कुल रिकॉर्ड दो लाग पंद्रह हजार करोड टोटल भारती रेलवे को कैपिटल एक्सपेंडीचर के लिए मिला हुआ है इसके अंदर जो फोकस है जो हमारी विद्यत्वी करण के कारे चल रहे है इनका लक्ष भी रिधारित किया गया है कि दिसंबर 2023 तक सभी विद्यत्वी करण के कारे पूंड कर लिए जाएंगे सभी गाड़ियां विद्यतिंजन से चलेंगे जहां तक एनी रेलवे का अगर पशन है तो अभी तक कुल 2021 रूट किलो मेटर एलेक्टिफाइड हो चुका है यहां पर अभी इस वर्स जो अभी दो महीने बचे हुए फर्वरे और मार्च में हम लोग कुल 241 रूट किलो मेटर एलेक्टिफाइड करेंगे साथ ही साथ अगले वर्स का भी टार्गेट जो हम लोगों ने तैय कर रखा है और 644 रूट किलो मेटर का है तो हम लोग इस टार्गेट को जो निर्धारित किया गया है सबी कारें को पूरा करेंगे ने अगले पार करेंगे 251 नहीं नहीन देखिय ऐसा है कि हम लोग लगातार संक्रक्षा discussions में लगातार कारें कर रहे हैं और जो हमारी नई जो गाड़ियां है वह नहीं लग इस टार्गेट घार करना है जैसे कि हम लोग लग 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 लगातार करेंगे और इसके अलावा भी संग्रक्षा के छेत में लगातार हम लोग बहतर कारे कर रहे हैं जो हमारी पुरानी स्लीपर्स हैं रेल्स हैं वो बदली जा रही हैं उसकी जगह बाउन केजी की जाएं 60 केजी के स्लीपर और 60 केजी की रेल्स लग रही हैं तो यह सारे कारे चल रहे हैं झाल